Theorem of Perpendicular Axes है क्या ? Theorem of Perpendicular Axes के अंदर Suppose करो आपके पास कोई भी एक body है कोई भी एक body है और यह जो body है यह 2D body होनी चाहिए 2D मतलब स्फेर ने होना चाहिए spherical body 3D है हर axis में उसका mass distributed है यह 2D होनी चाहिए जैसी sheet X square sheet है, circular sheet है, disk है, ring है 2D है, XY plane में body पड़ी हुई है यह sphere ने होना चाहिए, यह cone में होना चाहिए ठीक है, और physics में जो body का mass 2D में distributed है उसको हम बोलते है lamina lamina मैं भी इसमें definition में लिखा हुए है तो हम क्या consider करेंगे एक lamina, lamina जैसे sheet तो उसके उपर applicable है तो question यह है, कि आपके पास एक lamina 2D body है और suppose करो, यह एक axis है यह एक axis है X axis, यह axis है इसका suppose Z axis Y ले लो, Z ले लो, कुछ भी ले लो मैंने आँ Z ले लिया और यह कौन सा axis है? XY मैंने इस प्रिए Z लिया, कि मैं यह बताना चाहता हूँ तो मेरी body XY plane में है तो यह कौन सा plane है? XY plane ठीक है यह तक तो यह मान लो 3 axis है जो इसमें से पास कर रहे है और condition यह है, इस theorem को लगाने के लिए कि तीनों के तीनों axis एक ही point से पास होने जरूरी है यह नही है कि एक इदर जा रहा है तो एक इदर जा रहा है करती है, क्या है थिरुम का result पहले बता रहा हूं, प्रूफ बाद में बताऊंगा according to this theorem, अगर कोई मिर को moment of नर्शया की value बताए Z axis के along Z axis के along moment नर्शया का मतलब यह है कि अगर यह body ऐसे रूटेट करे तो axis कहां से पास करेगा Z में अगर करे अगर इसे रूटेट करे तो Axis कहां से पास करेगा Axis X हो जाएगा और अगर इसके about rotate करे तो Axis क्या हो जाएगा Y हो जाएगा, कुछ भी हो सकता है आपकी मर्जी कैसे मर्जी को भाओ Z axis के along मान लो moment नर्शया I Z है और अगर X के about rotation है To moment of inertia I X है और अगर Y के along गूमती है तो moment of inertia I Y है यह theorem का formula यह कहता है shortcut यह कहता है कि जो Z के along moment of inertia होगा वो moment of inertia X के along plus Y के along इसके sum के equal होगा यह theorem है तो theorem यह कहती है कि आपके पास pull मिलाके 3 axes है ठीक है 3 axes होंगे तीनों axes A की point में से पास भी करेंगे जैसे मैंने पताया तो मानलो एक body है और जैसे यह body ले ले लेते है यह मानलो 2D body है यह इसका पहला axis है यह इसका दूसरा axis है और तीसरा axis कहां से पास कर रहा है इसके perpendicular condition यही है कि दो axis को कहां से पास करने body के अंदर से and they should be perpendicular to each other तो दो axis कहां से पास करेंगे इसके body के अंदर से इस plane में लाई करेंगे and they should be perpendicular to each other और तीसरा axis कहां होगा इन दोनों के perpendicular तो आप ऐसे यादना करें कि Z के long moment ratio is always equal to X और Y के long क्यों कल को मैं Z axis इसको बोल दूँ फिर यह Z है यह Y है यह X है तो फिर आप तो गलत फिरुम लगात होगे तो आप ऐसे याद करोगे कि दो एकसे बोड़ी के अंदर से पास करेंगे तीसरा axis इन दोनों एकसे के परपेंडिकुलर होगा और आउट अफ प्लेन होगा परपेंडिकुलर होगा तो जो आप आप प्लेन होगा उसका मोमेंट अपनेशिया जो इन प्लेन आप उनके सम के इकवल होगा उनका नाम चाहे X हो जाए Y हो जाए Z हो जाए मेरे कुल लेन देना नहीं कोई भी तो मैं क्या बोल रहा हूं कि इन दोनों एक्सेज जो प्लेन में लाई करते हैं मालो एक के लोंग मोमेंट अनशिया 10 है एक के लोंग 15 है तो पक्की बात है जो आउट अट अप्लेन एक्सेज है उसका मोमेंट अनशिया 10 प्स 15 कितना हो जाएगा 25 अगर आप एक्सवाइज एक्सेज हो जाएगा आप उसके लोगा बात खतम क्या यह शॉटकट क्लियर है तो इसमें अक्सेज चेंज करने की जूरुत नी है अगर मैं आपको इसके अलोंग मोमेंट अनशिया दूं इसके अलोंग दूं तो आप इसके लोंग निकाल सकते हो या इसके लोंग दूं इसके लोंग दूं इसके लोंग निकाल सकते हो तो आपको बार-बार integration करने की ज़रूरत नहीं है पर condition यही है कि तीनों एक्सेज एक दूसरे के क्या होने चाहिए परपेंडिकलर होना चाहिए ऐसे टेडिमिन एक्सिज पर यह लगती नहीं है अब मैं क्या करूँगा इसका पूरूफ बताता हूं कैसे होगा पूरूफ के बाद मैं आपको कुछ मैं कि अंगर फिगर समय के दिखाथा हूं कि कुछ यह लगती कैसे है प्रैक्टिकल्डल भीकलेगी कैसे पहले लिक में दिखते हैं यह आया तो आया कैसी रізसल्ट प्रूफ के लिए काम करते हैं मैं यह फिकर बार यह एक बार फिर नहीं एक लाओ कर रहा हूं तो theorem of perpendicular axis देखो तो इसमें suppose करो कोई भी एक lamina ले ले लेते हैं कोई भी किसी भी shape का random कोई भी एक lamina ले ले लिया it's a close body and 2D body ठीक है फिर मैंने 3 axis ले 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 ये मेरा पहला axis जैसे मैंने बनाया था ये मेरा क्या है x-axis ये मेरा कौन से x-axis लिया था मैंने z-axis और ये कौन से लिया था मैंने y-axis ठीक हो गया अंतर? suppose करो किस body के अंदर कोई particle है m1 ठीक है? particle तो बहुत साने है m1, m2, m3 up to mn तो मैंने कोई particle लिया जिसका point mass कितना है m1 simple एक particle लिया मेर को ये चीज़ बताओ कि इस particle का perpendicular distance x से अगर निकालना है तो ये बनेगा ये इसका perpendicular distance है और इस particle का perpendicular distance अगर y से निकालना है तो ये बनेगा क्या ये point क्लियर है? ये x से बनेगा और должно ये y से बनेगा ठीक है Hashtel? और अगर मैं यह कहूं कि यह distance होगा क्या तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि x-axis के along यह coordinate कितना है इसका x1 y-axis में यह coordinate कितना है y1 तो अगर यह y1 है तो obviously यह भी कितना है y1 यह x1 है तो यह कितना है x1 put out this में तो मेरा एक simple question है इस particle का perpendicular distance x-axis से कितना है इस particle का perpendicular distance इस axis से कितना है y1 तो कई लोग ऐसे सोचते हैं कि क्योंकि मैंने x-axis से distance पूछा तो x1 बोल दो नहीं x1 के along नहीं पूछा x1 से पूछा तो इस particle का x-axis से perpendicular distance है y1 और इस particle का y-axis से perpendicular distance कितना है x1 और इस particle का perpendicular distance z axis जो z axis भीच में से पास कर रहा है आप straight distance join कर लो और यह distance कितना हैगा? z1 clear है यहाँ तक यह पहले particle की story है तो अगर मैं आपसे यह कहूं कि यह बताओ कि इस case में जो अगर मैं x is x लूँ, x, x, dash x, x, dash कुछ नहीं है इसको और extend कर लोगे तो इसका नाम क्या डाल दोगे? x, x, dash, एगी बात है मतलब x और x, dash एगी बात है x लिख लो जाए कोई बात नहीं है तो अगर मैं यह पूछू हूँ कि x-axis के लॉग इस particle का moment ratio बोलो क्या होगा तो यह point mass है point mass का mass कितना है? m1 और perpendicular distance कितना है इस particle का perpendicular distance कितना है x1, x से y1 तो यहाँ पर क्या हैगा? m1 y1 square, यह important है कई बार लोग confused होते है चल x रह यहाँ, y कैसे आ गया? क्योंकि हमने x क्या लिया? x तो particle की दूरी कहां से देखी जाएगी x से? जो कि यहाँ पर x1 नहीं है, जो कि यहाँ पर क्या है? y1, put out इसमें क्या है पॉइंट क्लियर है आतक? ठीक है, तो यह आपका x-axis है, मैं इसके about moment रशाय निकाल रहा हूं तो point mass का distance यहां से कितना है y1 अच्छा, एक और particle, imagine करो m2 होता, m2 थी same story थी, बोलो क्या था m2 into y2 y2 square, ऐसे करते-करते nth particle होता, तो क्या था? yn square, कोई doubt इसमें? clear है आतक? एक figure, एक particle के लिए figure नहीं, n के लिए ठीक है आतक? तो यहां से x-axis के along moment of inertia will be equal to क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं, sigma sigma summation plus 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 प्लस हो रहा है, तो पहला particle m1, दूसरा है m2, m3, mn तो यहां पर क्या हैगा? m i, where i starts from 1 to n to mi का मतलब की पहला i की वल्यू 1, to m1 2, to m2 3, to m3 and so on, to m1, m2, m3 चल रहा है, to mi, next y1 square, y2 square, y3 square तो यहां लिख लिख य i का square, i की वल्यू 1 put कर होगे, तो क्या हैगा? m1 y1 square, 2 put करोगे, m2 y2, 3 put करोगे, m3 y3 square, addition, का मतलब सी कम addition कर रहा है, क्या यह point clear है? यह पकी equation number 1 है ठीक, यह तक equation 1 clear है अब एक काम करो, same चीज मैं पूछता हूँ आप से y-axis में, अब y-axis में moment inertia बताओ अब axis y है, y-axis के along इस particle का perpendicular distance y से कितना है? x1, तो क्या बनेगा? m1 into x1 square ऐसी m2 into x2 square करते-करते-करते-करते mn into x n square, put out इसमें क्या यह point clear है यह तक? ठीक और summation की form में अगर लिखेंगे तो यहाँ पर आएगा sigma m1, m2, m3 की जगा mi, यहाँ पर xi का square i start from 1 to n यह आपकी equation number 2 put out इसमें तो यहाँ से आगया equation number 1 यह का equation number 2 ठीक? तो मैं नीचे लिख देता हूँ यह मेर पास आगई equation number 1 जो की i x x dash की थी that is sigma mi y i ka square 1 to n equation number 1 और similarly y y dash mi x i ka square i from 1 to n काम करो first equation और second equation को add कर दो तो i x x dash i y y dash sigma mi x i square sigma mi y i square i varies from 1 to n और i varies from 1 to n क्या ही के point clear है यहाँ तक add कर दिया? add करके काम करो इसमें से common निकाल लो कैसे? यह आपके पास sigma mi common आ गया तो क्या पचा? x i ka square plus y i ka square z i square क्या होगा? x i square plus y i square to मैं ऐसा लिख सकता हूँ sigma mi z i square where i varies from 1 to n चलेगा? x i square y i square का सम क्या? z i square तो इसमें अगर इसे open करेंगे तो क्या एगा? m1 z i square m2 z i square करते-करते mn z n square clear है आतक? अब एक बाल बताओ आपका axis z axis center से पास कर रहा था particle m1 की दूरी z axis से z 1 थी तो इसका moment of inertia क्या होगा? point mass का z से m1 z 1 square ऐसी m2 particle का m2 z 2 square m3 का m3 z 3 square तो क्या मैं लिख सकता हूँ इसकी जगा i z axis एक ही बात है इस सब का sum क्या देगा? आपको i z axis और मैंने यही तो प्रूफ करना था क्या? कि x axis का sum और moment of inertia y के long is equal to z के long क्या यह step के लिए रहा है यहां तक? कोई doubt इसमें? point समझ में आ रहा है यहां तक? कि x axis का y axis का moment of inertia का sum z axis के moment of inertia के sum के equal आएगा कोई doubt? ठीक है यहां तक? तो यह theorem है और theorem का proof है अगर आप अपनी इस sheet में जाएंगे तो इसकी statement भी आपको लिखनी पड़ेगी theorem of perpendicular axis के accordingly according to this theorem moment of inertia of a plane lamina तो इसमें मेंशन किया यह theorem किस पे चलेगी plane? lamina पे जैसे sheet two dimension body of any shape and size about any z axis perpendicular to the plane of lamina तो यह z axis क्या है? perpendicular to the plane of lamina is equal to sum of moment of inertia of a lamina about two mutually perpendicular axis x axis and y axis और यह तीनों axis एक ही point से पास होने चाहिए और यह words में लिख सकते हो but statement का मतलब समझ में आ रहे है कि क्या statement है इसकी? ठीक है यहां तक मैं इस theorem को लगा के दिखाता हूं किसी figure पे ताकि आप आइडिया हो की लगेगी कैसे अभी तो theory हुई यह और formula किया यह देखो इसको लगाने के लिए हम ऐसा करते है कि example लेते है ठीक है? example है कि suppose आपके पास एक disc है suppose यह disc है जिसका mass m है और radius r है तो मेरा question है कि अगर कोई axis इसके center से pass कर रहे है तो बोलो moment of inertia क्या होगा? half m a square को doubt इसमें? clear है यहां तक? disc का moment of inertia half m a square clear है? अब question है मेरको moment of inertia निकालना disc का किसके about about its diameter कि मानलो कोई axis disc के diameter में पास हो रहा होता और उसके about अगर rotation होती तो मुझे i निकालना क्या होगा? ठीक है यहां तक? तो मुझे पहला point बताओ diameter कितने disc के infinite है इसके diameter ले लेते जाओ जाओ लेते जाओ लेते जाओ कितने मरजी लो? तो एक यह तो diameter तो होंगे नि point number two diameter के about अगर moment of inertia i' है एक diameter के about तो सारे diameter के about answer will remain same symmetry है ना? जाओ जो मरजी एक्सिस कीचलो बाद तो diameter तो diameter है तो एक के ऐसे तो है नहीं तो एक अंसर तो नहीं याद करूंगा तो एक अंसर होगा किसी भी diameter के about ले लो यही क्लिर रहा है तो मैं काम करता हूँ ट्रिक लगाता हूँ थोड़ी सी कि मैं जो moment of inertia निकालना चाहता हूँ diameter के across मैं कोई भी diameter लूँ मैं दो diameter लेता हूँ दोनो diameter ऐसे लूँगा such that both diameters are perpendicular to each other मेरी मरजी diameter कोई भी लूँ तो मैंने जानके क्या लिया वो diameter लिये जो आपस में क्या है 90 degree पे और तीसरा axis बीच में से पास कर रहा है अभी तीनों axis किस में हो गए perpendicular हो गए ताकि मैं क्या लगा सकाँ सकूँ theorem of perpendicular axis diameter कोई भी ले सकते थे तो मैंने जानके क्या लिये वो diameter लिये जो आपस में 90 degree पे हैं तो एक और दो diameter लिये और दोनो diameter इन plane है इस डिस्क के अंदर लाई करते हैं तो इन में से मालो एक x-axis है और एक y-axis है और तीसरा axis कहां से पास कर रहा है इनके out of plane clear है यहां तक तो अगर मैं यह बोलता हूं कि diameter के about जो moment of inertia id है और दूसरे diameter के about moment of inertia id होगा obviously और theorem of perpendicular axis यह बोलती है जो out of plane axis है उसका id प्लस id के equal होगा put out इसमें तो जो out of plane moment inertia half mr square है वो किसके equal होगा id plus id तो मैंने add कर लिया तो मेरे पास solve करके यह क्या हैगा 2 times id और solve करके answer क्या हैगा 1 by 4 mr square तो डिस्क के diameter के about moment of inertia का formula half 1 by 4 mr square तो कैसे बना 1 by 4 समय में रहा है बिना integration के कुछ भी नहीं है shortcut लगा दिया दो तीनों axis पर पेंडिवर ले लिये एक का मालूम था दो का equal है add करके answer जैसे suppose करो फिर एक बार देखो मान लो आपके पास figure ring है इस पर same question है और इस बार मैंने क्या लिया एक ring लिया suppose same question है इस बार ring है और question वही है क्या question है कि इसका इस axis के about ring के about moment of inertia कितना है mr square तो आपको इसके diameter के about निकालना है तो क्या करना है कोई भी दो diameter ले लो और मैंने जानके क्या लिये जो किनके perpendicular है तो ring के about इसके about अगर value id तो इसके about भी id और theorem of perpendicular axis के accordingly mr square is equal to id plus id तो i of d की value solve करके क्या है कि 1 by 2 mr square क्या स्टेप क्लियर है आज के बाद एक और short cut यह भी नहीं करना short cut का भी short cut कि अगर मालो आपके पास कोई भी ऐसी symmetrical body a ring or disk और इसका center के about moment inertia मालो 10 है तो diameter में हमेशा value हाफ हो जाएगी आपने देखा तो पांच-पांच हो जाएगी simple numerical आएगा कुछ भी नहीं करना होता symmetrical figures में जो भी moment मालो आजिशा central axis की होती है diameter में value straight away हाफ हो जाती है बात खब तो क्या यह point क्लियर है यहां तक संभ्या रहा है यहां तक फिर एक question का answer दो और देखते हैं कौन shortcut सबसे पहले लगाता है suppose आपके पास यह एक axis है जिसके about value 2 by 5 mr square है और यह क्या है एक solid sphere तो मेरे को solid sphere का moment runshya पता है बो diameter के about क्या होगा 1 by half mr square sorry mr square कितने लोग बोलते है 2 by कितने लोग बोलते है 4 by 5 mr square कितने लोग बोलते है 2 by 5 mr square हाँ तो 2 by 5 mr square पे बो ठीक है अरे यह तो lamina है यह नहीं यह तो 3D body है इस पर तो theorem लगेगी नहीं solid sphere बोला और वैसे भी solid sphere का जो जो central axis है वही तो उसका diameter है तो solid sphere symmetrical है 3D में वही center axis है वही diameter है तो answer पे रिमेन सेम इसमे मत लगाना